तो दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं google dialer में कैसे कलर को चेंज कर सकते हैं और मैसेजिंग ऐप्स में भी आपका कलर चेंज होगा। और आप यहां पे देख सकते हैं अब यहां पे कलर चेंज हो चुका है। देखिए मैंने यहाँ पे कलर को चेंज कर दिया है। तो ये ऑप्शन मिल जाता है, कैसे इसको इनेबल करना है वो मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाला हूँ। देख सकते हैं मैसेजिंग ऐप में भी आपको कलर चेंज देखने को मिलेगा। तो अभी आप यहाँ पे फिलहाल देख सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे google dialer को ओपन करता हूँ तो ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको कलर चेंज वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप इसके थीम के कलर को यहाँ पे चेंज नहीं कर सकते, ये ऑप्शन कहीं पे भी आप खोजिएगा तो ये ऑप्शन आपको यहाँ पे नहीं मिलेगा। साथ में मैसेजिंग ऐप्स भी ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे भी आपको कलर चेंज वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा कि आप इस थीम के कलर को यहाँ पे चेंज कर सकें। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले तो आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है। तो चलिए मैं मोबाइल के सेटिंग में जाऊंगा। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है अबाउट फ़ोन में। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद आपको M I U I version देखने को मिलेगा। इस पर आपको सेवन से एट बार टैप करना है और टैप करने के बाद यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। जब आपका यहाँ पे डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाता है उसके बाद आप सेटिंग में जाए। सेटिंग में जाने के बाद नीचे स्क्रॉल करें और नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको एडिशनल सेटिंग में जाना है और then आप नीचे जाइएगा तो आपको डेवलपर ऑप्शन वाला देखने को मिल जाएगा। इस डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद डेवलपर ऑप्शन को यहाँ पे ऑन कर देना है। देखिए यहाँ पे ऑन किया हुआ है। उसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, वो ऑप्शन है U S B debugging security setting. ये देख सकते हैं ये ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलेगा। इसको सिंपली क्या करना है, ऑन कर लेना है और ऑन करने के बाद यहाँ पे परमिशन मांगा जाएगा तो आपको यहाँ पे वेट करना है। वेट करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर से यहाँ पे परमिशन आएगा और उसके बाद फिर से आपको यहाँ पे वेट करना है और वेट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और लास्ट में यहाँ पे एक्सेप्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा तो आप यहाँ पे एक्सेप्ट पे क्लिक कर दें। ये प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद देख सकते हैं यू एस बी डबिंग यहाँ पे इनेबल हो चुका है। जब ये इनेबल हो जाए, इनेबल होने के बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना है। उसके बाद जाना है प्ले स्टोर में और प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। इस एप्लीकेशन का नाम है रीपेंटर डायनेमिक थीम, ये देख सकते हैं। तो इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर ले प्ले स्टोर से और इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। और जैसे आप यहाँ पे ओपन करते हैं, ओपन करने में इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है, then आपको फिर से नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और उसके बाद देखिए यहाँ पे पिक कलर वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे डन पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप यहाँ पे डन पे क्लिक करते हैं इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलेगा। नीचे में काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर यहाँ पे थीम को अप्लाई करना है तो कलर पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं, सिलेक्ट कर ले, then नीचे में अप्लाई वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर अप्लाई करें। और जैसे आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं, अप्लाई करने के बाद अब मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। जैसे आप यहाँ पे google dialer में जाइएगा तो देखिए यहाँ पे थीम का कलर चेंज हो चुका है। उसी प्रकार गूगल मैसेज में आप जाते हैं तो गूगल मैसेज में, में भी आपको यहाँ पे थीम का कलर चेंज देखने को मिल जाएगा।
उसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे और भी काफ़ी सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। चलिए और भी कलर मैं आपको यहाँ पे चेंज करके दिखा देता हूँ। जैसे कस्टम में जाऊँगा तो कस्टम में जाने के बाद और भी आपको यहाँ पे कलर चेंज देखने को मिलेंगे, आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया। सिलेक्ट करने के बाद आप फिर से यहाँ पे google dialer में जाइएगा तो आपको कलर चेंज देखने को मिलेगा। ये ग्रीन कलर में आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपको स्क्रीन में यहाँ पे ग्रीन कलर नहीं दिख रहा होगा, पर ये प्योर ग्रीन कलर में यहाँ पे चेंज हो जाता है। और भी आपको यहाँ पे कलर मिलेंगे तो आप किसी भी कलर को आप यहाँ पे पिक कर सकते हैं। जैसे इस कलर को मैं पिक करूँगा और अप्लाई करूँगा, और अप्लाई करने के बाद मैं आपको दिखा देता हूँ तो ये कलर भी आपको यहाँ पे चेंज देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे कलर चेंज हो चुका है। उसके अलावा दोस्तों गूगल के जितने भी एप्लीकेशन हैं उसमें भी आपको यहाँ पे कलर चेंज देखने को मिलेंगे। तो आप गूगल क्रोम भी ओपन कीजिएगा तो आपको यहाँ पे कलर चेंज देखने को मिल जाएगा। पर दोस्तों यहाँ पे जो कंट्रोल सेंटर होता है उसमें कोई भी कलर चेंज देखने को नहीं मिलेगा। लॉक स्क्रीन में आपको यहाँ पे कलर चेंज देखने को मिलेगा। लॉक स्क्रीन का जो बैकग्राउंड कलर है वो आपको चेंज देखने को मिलेगा। तो आप यहाँ पे वॉलपेपर के क्लिक करके इसको अप्लाई कीजिएगा तो वॉलपेपर का जो भी कलर होता है उसको आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। ये ऑप्शन भी मिल जाता है, इसको भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे और भी कलर के ऑप्शन मिल जाएंगे। तो जो भी कलर को आपको पिक करना है तो उस कलर को आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। और जब ये सिलेक्ट हो जाता है उसके बाद आपको यहाँ से बैक हो जाना है। और बैक होने के बाद नीचे में जब आप यहाँ पे कलर पे जाइएगा तो वो कलर आपको कस्टम में ऐड मिलेगा। तो उस कलर को आप यहाँ पे सिलेक्ट करके अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा हो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।